सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड के बारे में, HCC के बारे में। सो यहाँ पर इस वीडियो में मैं बताऊंगी क्या इसका सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है। वैसे इस शेयर से रिलेटेड एक न्यूज़ भी आई थी जिस कारण इसमें तेज़ी देखने को मिली थी दिन में, मतलब यहाँ पर एकदम से इसमें तेज़ी देखने को मिली थी। सो बताती हूँ आगे इस वीडियो में क्या न्यूज़ है वो एंड क्या ये कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है या नहीं, ये भी आपको बताते हैं। चलिए पहले न्यूज़ पर चलते हैं। तो यहाँ पर HCC को ऑर्डर मिला था 1031 करोड़ का, जिसके कारण इस शेयर में तेज़ी देखने को मिली थी। ठीक है, ये न्यूज़ मतलब आज ही आई थी, दिन में आई थी, जिसके कारण इस शेयर में HCC में तेज़ी देखने को मिली थी। बाकी देखेंगे आप जो HCC के रिटर्न्स रहे हैं, फाइव डेज़ में पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, वन डे में तो रही हैं पॉजिटिव रिटर्न्स, फाइव डेज़ में भी बढ़िया रिटर्न्स हैं थर्टीन परसेंट। आगे देखा जाए यहाँ पर वन मंथ में, सो वन मंथ में कुछ खास रिटर्न्स नहीं थे एंड पास्ट सिक्स मंथ में यहाँ पे ट्वेंटी वन परसेंट रिटर्न्स हैं। ईयर टू डेट में भी ठीक ठाक रिटर्न्स है, वन ईयर में फिफ्टी नाइन परसेंट इसके रिटर्न्स रहे हैं। सो रिटर्न्स जो हैं इसके ठीक ठाक ही नज़र आ रहे हैं, फाइव ईयर में भी सही है returns four hundred sixty nine percent. And all time में देखा जाए, ऑल टाइम में forty two hundred thirty percent returns रहे हैं, सो ये भी मतलब ठीक ठाक हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं फंडामेंटली कैसा है ये स्टॉक। तो आप देखेंगे मार्केट कैप ठीक ठाक नज़र आ रहा है, बट बुक वैल्यू देखेंगे आप ये नेगेटिव है, तो यहाँ पर ये एक नेगेटिव फैक्टर हम कंसिडर कर सकते हैं। बाकी आरओसी ठीक ठाक जनरेट हुआ है twenty one percent, but R O E यहाँ पे अभी शो नहीं हो रहा है और फेस वैल्यू इसकी वन की है। डिविडेंड यील्ड कुछ नहीं है। बाकी हाई लो भी देखेंगे आप, ये अपने हाई प्राइस के ज़्यादा नियर है रेदर देन लो। 57 इसका 52 वीक हाई रहा है। आगे देखते हैं यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट। तो देखेंगे आप जो इनकी सेल्स है इंक्रीजिंग फेज में ठीक ठाक नज़र आ रही है, ठीक है, मतलब अप्स एंड डाउन्स लगे हुए हैं, बट ठीक है, यहाँ पर दो तीन क्वार्टर से अप ट्रेंड यहाँ पर दिख रही है इनके सेल्स में। और जो खर्चे हैं, खर्चे इनके अंडर सेल्स ही रहे हैं। कभी-कभी यहाँ पर एक दो क्वार्टर में सेल्स से ज़्यादा इनके एक्सपेंसेस हो रहे हैं, बट ठीक है, यहाँ पर मोस्टली जितनी सेल्स है उसके अंडर ही इनके एक्सपेंसेस रहे हैं। सो जो नेट प्रॉफिट है कभी-कभी यहाँ पर कंपनी लॉस में है, मेनली दिसंबर क्वार्टर कह सकते हैं हम यहाँ पर, दिसंबर, ठीक है, दिसंबर जून क्वार्टर यहाँ पर लॉस में रही है कंपनी। जून क्वार्टर में देखेंगे आप दो बारी मतलब यहाँ पर जून क्वार्टर में लॉस में ही रही है कंपनी। ओके, बाकी बात करें मतलब ठीक ठाक इनका प्रॉफिट जनरेट हो रहा है, बट एक होता है ना कंजिक्यूटिव प्रॉफिट हमें नज़र नहीं आ रहा है उस हिसाब से, तो क्वार्टरली रिजल्ट भी इतने खास नज़र नहीं आ रहे हैं फ़िलहाल।
आगे देखते हैं यहाँ पर बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट में आप देखेंगे जो इनके रिजर्व्स हैं, रिजर्व सब नेगेटिव में आ चुके हैं और जो बोरोइंग्स है, बोरोइंग्स यहाँ पे बहुत है अकॉर्डिंग टू रिजर्व्स, क्योंकि रिजर्व्स नेगेटिव में है। सो यहाँ पर बैलेंस शीट भी अच्छी नज़र नहीं आ रही है, क्वार्टरली रिजल्ट भी अच्छे प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, फंडामेंटली जो कंपनी है इतनी अच्छी नज़र नहीं आ रही है। देखेंगे आप प्रमोटर्स के पास भी बहुत कम स्टेक है, 18% ओनली, एंड एफआईआई के पास 9% स्टेक है, 9-10%, और पब्लिक को दिया गया है यहाँ पर 65%। तो ऐसे में थोड़ा रिस्की शेयर ये नज़र आ रहा है, ठीक है। बाकी बात कर लेते हैं चलिए डायरेक्टली चार्ट पर। तो यहाँ पर न्यूज़ के चलते जैसे ऑर्डर मिला है तो उस हिसाब से तो तेज़ी देखने को मिली है। बाकी ठीक है, यहाँ पर प्रॉफिटेबल आजकल एक दो एक दो सीजन में प्रॉफिट देखने को मिला है, अप ट्रेंड मूवमेंट इस शेयर ने दिखाया है। तो अभी 43-44 रुपीज़ के अराउंड इसकी क्लोजिंग हुई है। 41 रुपीज़ के अराउंड, 41.50 रुपीज़ के अराउंड इसका सपोर्ट है फ़िलहाल के लिए, एंड सेकंड सपोर्ट 36 रुपीज़ के अराउंड रहने वाला है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में। वैसे तो फंडामेंटली इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है स्टॉक, बट जिस हिसाब से न्यूज़ के चलते यहाँ पर मे भी इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। सो रेजिस्टेंस इसका 46 रुपीज़ के अराउंड हो सकता है, इसके अबाव सस्टेन करे तो 50 रुपीज़ के अराउंड ये आपको रेजिस्टेंस दिखा सकता है। वैसे लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी आप लोग होल्ड करने का सोच सकते हैं, जैसे जैसे फंडामेंटल्स में इम्प्रूवमेंट नज़र आएगा तो अच्छा टारगेट ये आपको दिखा सकता है। मैक्स कह सकती हूँ मैं कि 90 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। तो अपने रिस्क में इस स्टॉक में बने रहिए या फ्रेश एंट्री लेना चाहें so at your own risk लीजिएगा। बाकी 50 के अबाव भी सस्टेन करें सो 53 के अराउंड एक रेजिस्टेंस ये आपको आगे दिखा सकता है। और सपोर्ट मैंने बता दिया 35-36 रुपीज़ के अराउंड है एंड सेकंड सपोर्ट 34 रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रहा है। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। Thanks for watching this video.